परमधाम ट्रस्त प्रमोख राधिशाम बाहराश ने शुकरवार को प्रेश क्लब में पत्रकार बारता कर गीटा परम रहस्य पर प्रकाश चाला। उन्होंने कहा कि गीता को पढ़ने वस समझने से जीवन में कई चमतकारी परिवर्तन होते हैं इसका जीता जाकता उदार है मैं स्वयम हूँ परम गुरू रादेश राम जी ने कहा कि मैंने जीवन में बहुत कुछ खोया है मैंने उपर भी कई तरह की आरोप प्रत्यारूप लगे हैं आज मैं आप सभी पत्रकार सातियों के बादिम से यह स्पश्ट करना चाहता हूँ कि वो दौर गुजर क्या है उसने बड़ी जख् कोशिश करें मैं बताना चाहता हूँ कि बतला जीवन का हिस्सा है इसी बतला ने गीता की परम रहस्य को जाननी और उसका सुंदर सरल अनुवाद करनी के लिए मुझे प्रेडित क्या है यह भगवांश्य कुष्ण की दिला है कि उन्होंने इस राती शांग को इस कारी के ल सार्मिड़की परम सन्यासियोंने सेवा की प्रकल गौसेवा नंति सेवा सहीद अन्यकार्यों में जुड़के हैं अब मैं बिल्कुल कंपनियों को छोड़ चारके बिल्कुल अध्यतम के मारक पर आ गया हूं और परमधाम जो है यह किता का परचार कर रहा है और मानवता देखे आज प्रत्री के उपर पसुम पक्सी जीव जन्तु जैसे जातिया है ऐसे ही मुझे एक जाती है लेकिन अब इसके अंदर हम देखिए बच्चों के विए कलासे सुख रहानी के जाए यूंको ध्यान मेडिटेसन के बारे में बताया जाए परम्धाम गरीब बेटियों की विसाधी कर रही है और परम ध्धाम के इंदर परम जल हम 20 लोगों को दे रहे हैं जिसमें गंजा जल और म लोगों के पास में जाते हैं कि इसके अंजर राधी शयाम का भी रहात है कि पीछे एक इबड़ा नाम रहा है तो लोग नाम के हिसाब से क्या है बोल देते हैं कि चलो राधी शयाम था So can you go जातने हैं तो मैंने एक साल पहले भी भूला था कि मेरा किसी कंपनी में कोई लेना देना नहीं है अभी एक अभायार हुई थी जीन के अंदर उसमें भी लोगों ने मेरा नाम दे दिया देखे एक साथ साल पहले इंग वो समय था वो बीट गया वो समय के साथ साथ में आज परमात्माने अगर मेरे को चुना है देखिए राजे स्याम जो 7 साल वाला जो पहले वाला था वो मर चुका है आज भगवान में इस सरीर को चुना है इस अध्यातम के ज्यान का परचार करने के लिए और फिर भी लोग अध्यातम का परचार नहीं करने दे रहे हैं देख झाल